दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि B P O call centre क्या होता है। दोस्तों, अगर आप B P O call centre में जॉब करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा कि B P O का फुल फॉर्म क्या होता है, B P O क्या होता है, B P O के कितने प्रकार होते हैं, कॉल सेंटर में काम कैसे होता है, करियर क्या होता है और B P O की सैलरी कितनी होती है। ये सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ दोस्तों, तो एंड तक मेरा ये वीडियो जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम फुल फॉर्म जानेंगे कि B P O का फुल फॉर्म क्या होता है। दोस्तों, B P O का full form business processing outsourcing होता है। बी का मतलब बिजनेस, पी का मतलब प्रोसेसिंग और ओ का मतलब आउटसोर्सिंग। या आपको समझ आ गया होगा कि ये कुछ आउटसोर्सिंग करने का ही काम है। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि B P O क्या होता है। दोस्तों, B P O को हम एक साधारण परिभाषा में परिभाषित कर सकते हैं। जब एक कंपनी अपना काम पूरा करने के लिए किसी दूसरी कंपनी की सहायता लेती है तो इस बिजनेस की प्रोसेसिंग को आउटसोर्सिंग कहते हैं। दोस्तों, जब यदि बिजनेस प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग का मतलब समझा जाए तो यह बड़ा आसान है। आसानी में आप मान लीजिए कि आपकी एक टेक्नोलॉजी या ऑनलाइन सेलिंग का बिजनेस है। आपकी कंपनी एक बड़ी कंपनी है जो चौबीस घंटे सेवाएं देती है और लोगों की परेशानियों को सुनकर उसका हल निकालती है। दोस्तों दोस्तों लेकिन आप यह चाहते हैं कि कस्टमर केयर सर्विस का कार्य किसी ऐसी बाहरी कंपनी के साथ करवाया जाए जिससे कंपनी को अच्छा फायदा मिलेगा, जिसका आपकी कंपनी से कोई हिस्सा नहीं है। तो इस प्रकार की सेवाओं को बिजनेस प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग कहते हैं और ये B P O को फुल फॉर्म इंग्लिश में उसको B P O कहते हैं, बिजनेस प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग उसको इंग्लिश में कहते हैं। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि B P O कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों, अगर B P O के प्रकार की बात करें तो यह मुख्य तीन प्रकार के होते हैं। पहला है वो ऑफशोर आउटसोर्सिंग, यानी कि जब एक देश की कंपनी अलग देश की कंपनी में आउटसोर्सिंग करे। सेकेंड है इनसोर्स आउटसोर्सिंग, यानी जब एक देश की कंपनी अपने ही देश की कंपनी से आउटसोर्सिंग करे। और थर्ड है नियर नियरशोर आउटसोर्सिंग, यानी कि एक कंपनी अपने आसपास की कंपनी से आउटसोर्सिंग करे। तो यहाँ B P O के तीन प्रकार है और आप जिस कंपनी में काम करोगे वो किस कंपनी कौन सी आउटसोर्सिंग करती है वो आपको वहाँ पे सर्च आउट करना पड़ेगा और आपको अच्छे से जानना होगा। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि कॉल सेंटर में काम कैसे होता है। दोस्तों, कॉल सेंटर में काम की बात करें तो वहाँ ग्राहकों की कॉल रिसीव करने की होती है या आपको ग्राहकों को कॉल करना होता है, या डायलर कॉल ऑटोमेटिक होती है और कंप्यूटर स्क्रीन पर बैठकर ग्राहकों से बात करनी होती है। और कॉल सेंटर में टाइमिंग की बात करें तो मॉर्निंग से इवनिंग होती है।
दोस्तों, अब हम जानते हैं कि B P O में आपका करियर कैसे बनता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि B P O call centre दो तरह के होते हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय कॉल सेंटर और दूसरा घरेलू कॉल सेंटर। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय कॉल सेंटर में नौकरी पाने के लिए आपको इंग्लिश अच्छे से बोलनी आनी चाहिए, और जबकि घरेलू या डोमेस्टिक कॉल सेंटर में आपकी इंग्लिश ज़्यादा अच्छी नहीं है तब भी आपको जॉब आसानी से मिल जाएगी। बट क्योंकि घरेलू कॉल सेंटर में अधिकतर कस्टमर हिंदी में बात करते हैं, बट अगर आप इंटरनेशनल यानी आउटसोर्सिंग कर रहे हो बाहर से तो वहाँ पे आपकी इंग्लिश बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। इसके अलावा कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज और टाइपिंग स्पीड भी आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, तभी आप B P O में अच्छे से काम कर पाएंगे। और B P O companies में जॉब की यह सारी संभावना होती है कि आप इन सभी फील्ड में नौकरी कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि ऑपरेशन मैनेजमेंट हो गया, कंटेंट मैनेजमेंट हो गया, रिसर्च एंड एनालिटिक्स हो गया, लीगल सर्विसेज हो गया, ट्रेनिंग एंड कंसल्टेंसी हो गया और एक डेटा एनालिसिस एनालिटिक्स हो गया। इसमें आप अच्छे से जॉब कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम जानेंगे कि B P O की सैलरी कितनी होती है। दोस्तों, भारत में B P O में काम करने वाले लोगों को तेरह हज़ार से लेकर अठारह हज़ार रुपये तक की सैलरी मिलती है। दोस्तों, B P O call centre की शिफ्ट दो तीन तरह से होती है। एक मॉर्निंग शिफ्ट होती है, एक इवनिंग शिफ्ट होती है और एक नाइट शिफ्ट भी होती है। अलग अलग हिसाब से टाइमिंग जोड़ा जाता है, तो twenty four hours B P O call centre चालू रहता है। दोस्तों, अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को आप लाइक कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप कमेंट के ज़रिए मुझे बताएं कि आपको कौन से वीडियो की ज़रूरत है। धन्यवाद दोस्तों।